रोटरी कंप्रेसर का बॉडी अर्थ कैसे चेक किया जाता है, ग्राउंड कैसे चेक किया जाता है, उसी को ग्राउंड कहते हैं, उसी को बॉडी अर्थ कहते हैं। जैसे कि कंप्रेसर में उसमें करंट आने लगता है कंप्रेसर के बॉडी पर, चाहे रोटरी कंप्रेसर हो या फिर ब्रिस्टल कंप्रेसर हो, या प्रोकेटिंग कंप्रेसर हो, कोई भी कंप्रेसर हो, इन्वर्टर, नॉन इन्वर्टर या फिर मोटर हो, सबका बॉडी अर्थ एक जैसे ही चेक किया जाता है। कैसे चेक किया जाता है इसे मैं बताऊंगा। और बॉडी अर्थ कैसे हो जाता है ऑटोमेटिक, ना तो कंप्रेसर के ऊपर कोई चोट लगता है, ना तो कहीं गिरता है, ना तो पड़ता है, फिर भी बॉडी अर्थ कैसे हो जाता है, इसको तो हम लास्ट में बात करेंगे कि बॉडी अर्थ कैसे हो जाता है कंप्रेसर, कंप्रेसर हो या फिर मोटर हो, जो पानी वाला मोटर होता है, सब, क्योंकि सबका बेंडिंग एक जैसे ही होता है, चाहे कंप्रेसर हो चाहे मोटर हो। तो ये कैसे बॉडी अर्थ हो जाता है इसे हम बाद में बात करेंगे। पहले हम बा, बात कर लेते हैं कि चेक कैसे करेंगे, टेस्टिंग कैसे करेंगे बॉडी अर्थ का। क्योंकि ना अब देखिए छोटा सा प्रोसेस होने वाला है, इसके लिए मैं क्या कंप्रेसर यहाँ निकालूं, क्या क्लैम्प मीटर निकालूं, आसान सा तरीका होता है। वैसे मैं कंप्रेसर मेरे पास है, क्लैम्प मीटर भी है मेरे पास, लेकिन मैं बता दे रहा हूँ एक तरीका आपको कि किस तरह से चेक किया जाता है कोई भी कंप्रेसर हो। अब देखिए इसको चेक करने के लिए अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि किस तरह से कंप्रेसर को चेक किया जाता है। कंप्रेसर में तीन टर्मिनल होते हैं जो कि रनिंग, स्टार्टिंग, कॉमन। अगर Inverter एसी के कंप्रेसर की बात की जाए तो Inverter एसी के कंप्रेसर में UVW का पॉइंट होता है, उसमें रनिंग स्टार्टिंग कॉमन नहीं होता है, उसमें UVW होता है, जिसको जो कि तीनों पॉइंट एक समान होते हैं। इसमें क्या होता है कि नॉन इन्वर्टर में नॉन इन्वर्टर में स्टार्टिंग स्टार्टिंग में टर्मिनल पे जो वाइंडिंग होता है उसमें वाइंडिंग ज़्यादा ही होता है, रनिंग में कम होता है, और रनिंग और स्टार्टिंग को मिला करके कॉमन बनाया जाता है। लेकिन Inverter एसी के कंप्रेसर में ऐसा नहीं होता, इन्वर्टर कंप्रेसर में तीनों टर्मिनल एक समान होते हैं। तो चेक करने का तरीका क्या है, दोनों को आसान तरीका होता है। तीनों टर्मिनल पर क्लैम्प मीटर हम लेंगे, क्लैम्प मीटर को कंटिन्यूटी की रेंज पर हम सेट करेंगे। दोनों प्राड को, एक प्राड को टर्मिनल के किसी एक पॉइंट पर रखेंगे, चाहे स्टार्टिंग चाहे कॉमन चाहे रनिंग, कहीं पर भी एक पॉइंट पर रखेंगे। उसके बाद एक दूसरा प्राड जो बचता है उसको हम बॉडी में कहीं टच करेंगे, कंप्रेसर के बॉडी में। अब देखिए बॉडी में भी कभी-कभी उसमें कंफ्यूज नहीं होना है, क्योंकि कभी-कभी ऐसा भी होगा कि आपको कांट आपका जो कंप्रेसर है वो बॉडी अर्थ रहेगा, लेकिन फिर भी आपको नहीं बताएगा। क्यों, इसको भी समझ लीजिए। क्योंकि होता क्या है उसमें कि उसके ऊपर पेंट किया जाता है ब्लैक कलर का, ब्लैक कलर का पेंट किया जाता है, जो कि उसके ऊपर से आपको रीडिंग नहीं मिलती है, तो आपको स्क्रैच कर लेना है थोड़ा सा, ताकि उसका जो लोहे का जो जो भाग है, उसका बॉडी जो लोहे का है, लोहे में टच होना चाहिए आपका प्राड।
तभी आप कंफर्म, आपको फाइनल पता चलेगा कि हमारा कंप्रेसर बॉडी अर्थ है या फिर नहीं है। चेक करने का तरीका यही है। एक टर्मिनल पर आपने चेक किया, ऐसे ही बारी बारी से तीनों टर्मिनल पर आपको चेक करना है कि हो सकता है कि किसी एक टर्मिनल से वाइंडिंग कट करके शॉर्ट हो गया हो, तो तीनों पर बारी बारी से हमें चेक कर लेना है, तब हमें पता चलेगा कि अगर देखिए, अगर बॉडी अर्थ नहीं होगा, आप ब्लैक पर भी, जो ब्लैक बॉडी है बाहरी हिस्से में, वहाँ पर भी चेक करें और उसके ऊपर सक्शन लाइन और डिस्चार्ज लाइन, वहाँ पर कॉपर होता है, वहाँ पर भी आप चेक कर लें, नीचे पैर में लगा करके चेक कर लें, मतलब कहीं भी पेंट को स्क्रैच करके ही चेक करना है। तीनों टर्मिनल पर रखेंगे बारी बारी से और दूसरे पार्ट को बॉडी के कहीं भी किसी भी हिस्से में चेक करेंगे। सीरीज से चेक करने का तरीका, सीरीज के दो वायर होते हैं, एक वायर टर्मिनल पर रखना है और एक वायर को बॉडी में कहीं भी टच करना है। अगर लाइट जलता है तो मतलब कि ग्राउंड है, बॉडी अर्थ है, कंप्रेसर चलने के लायक नहीं है। तो इस तरह से आप सीरीज से भी चेक कर सकते हैं, क्लैम्प मीटर से भी चेक, चेक कर सकते हैं। और एक टेस्टर आता है छोटा सा, जो कि दो वायर शॉर्ट करने पर लाइट जलता है, उससे भी चेक कर सकते हैं। ये बॉडी अर्थ चेक करना आसान होता है कि कोई किसी भी टेस्टर से आप चेक कर सकते हैं, जो कि दोनों को शॉर्ट करने पर वहाँ पर रीडिंग या फिर लाइट जले, उसे चेक कर सकते हैं। Inverter एसी की बात, इन्वर्टर कंप्रेसर की बात करें तो वो भी ऐसे ही चेक करना है, एक टर्मिनल पर रखेंगे, एक बॉडी में रखेंगे, कहीं भी अगर शॉर्टिंग होगा तो वहाँ पर रीडिंग आएगी, तो फिर समझ लेंगे कि हाँ हमारा बॉडी अर्थ कंप्रेसर, बॉडी अर्थ होगा कंप्रेसर तो वो चलेगा नहीं, वो चलने के लायक नहीं है कंप्रेसर, उसे चेंज करना ही सही होता है। क्योंकि अगर उसे लगा करके रखते हैं, हो सकता है कि कुछ समय तक चल जाए, लेकिन वो लॉन्ग टाइम तक नहीं चलेगा। अगर बॉडी अर्थ हो गया है तो कहीं ना कहीं शॉर्टिंग करेगा, पूरे यूनिट में करंट आएगा, तो इससे बेहतर है कि उसे चेंज कर देना चाहिए, वो चलेगा नहीं कंप्रेसर, फिर आपके लिए डेंजरस हो जाएगा, जिसका मतलब एयर कंडीशनर है उसके लिए डेंजरस हो जाएगा, इसलिए उस कंप्रेसर को चेंज कर ही दे। कोई भी उपाय नहीं है, कोई ऑप्शन नहीं है दूसरा कि अगर बॉडी अर्थ हो गया है तो उसे आप कैसे भी सॉल्व कर लेंगे, नहीं, उसे कंप्रेसर चेंज करना ही पड़ेगा, कोई ऑप्शन नहीं है दूसरा। अब, अब हम बात करते हैं कि ये बॉडी अर्थ क्यों हो जाता है कंप्रेसर में, इसे हम समझ लेते हैं। बॉडी अर्थ एक्चुअली क्या होता है कि बॉडी अर्थ तभी होता है चाहे कंप्रेसर हो, चाहे मोटर हो, इन्वर्टर कंप्रेसर हो, कोई भी हो, बॉडी अर्थ तभी होता है। अब बॉडी अर्थ होने का मतलब क्या है ये पहले हम समझ लेते हैं कि आखिर कंप्रेसर के बॉडी में करंट क्यों आता है, मोटर हो, मोटर के बॉडी में करंट क्यों आता है। अंदर वाइंडिंग होती है, कॉपर की वाइंडिंग आप देख सकते हैं इस तरह से, ये होता है कॉपर की वाइंडिंग, जो कि इसमें से 220 का करंट प्रवाहित होता है, दौड़ता है तो 220 का करंट।
जो कि अब कंप्रेसर के अब लोहे का हिस्सा है, उसका स्टेटर भी लोहे का है, रोटर भी उसका लोहे का है, जो कि अब उसी में बाइंडिंग वाइंडिंग हुआ है कॉपर की। अब कॉपर की वाइंडिंग जो होती है जिसे तार से, वो क्या होता है कि उसके ऊपर पीले कलर का कोटेड कोटेड किया जाता है, जो कि पेंट किया जाता है एक तरह का, जिससे क्या होता है कि उसे टच करने पर करंट नहीं लगता है, क्योंकि कोटेड होता है, वो पैक होता है बिल्कुल। अब उसे, अब देखिए कभी-कभी वाइंडिंग आप देखे होंगे, जो वाइंडिंग करने के बाद जो जहाँ पर वायर ज्वाइंट करना होता है, जहाँ से हमें लूप निकालना होता है कॉमन या फिर रनिंग स्टार्टिंग का, वहाँ पर हमें छिलते हैं, पहले छिलते हैं या फिर उसे आग से उसे जलाते हैं ताकि ऊपर का कोटेड जो है वो निकल जाए। निकलने के बाद फिर क्या होता है, तब उसमें करंट प्रवाहित होने लगता है, करंट आपको दिखने लगता है। नहीं तो ऐसे टच करेंगे, ज्वाइंट कर देंगे तार को, तो फिर करंट नहीं जाएगा उसमें। तो अब देखिए यहाँ पर समझने वाली बात है कि अगर मानिए कि चल रहा है कंप्रेसर, कंप्रेसर चलते चलते अगर हीटअप बहुत ज़्यादा हो रहा है तो, क्योंकि आग आग लगाने पर ही उसका कोटेड वहाँ से छूटता है, उसके बाद करंट लगना शुरू होता है। अगर कंप्रेसर बहुत ज़्यादा हीट हो रहा है, बहुत ज़्यादा, कभी-कभी होता है हीट होता है कंप्रेसर, ऐसी बात नहीं है, हीट होता है, लेकिन कंट्रोल कंट्रोल कर लेता है, उसकी उसमें उतना क्षमता होता है जिसे कंप्रेसर के अंदर कि वो जलने नहीं देता। लेकिन अगर ज़रूरत से ज़्यादा अगर हीट हो गया, कंट्रोल से बाहर हो गया हीटअप, तो होता क्या है कि वो शॉर्ट हो जाता है, मतलब वायर जो है उसके जो वाइंडिंग के तार हैं वो जल जाते हैं और जल करके उसका जो जो कोटेड होता है वो छूट जाता है बहुत ज़्यादा गर्म होने पर। अब वो जब छूट गया तो फिर समझ लीजिए कि सीधा बॉडी में ही टच होता है, बॉडी में टच हो गया तो फिर करंट लगना ही लगना है, क्योंकि लोहे जो जो स्टेटर में जब टच हुआ, स्टेटर से उसके बाद बॉडी में आया। इस तरह से वो क्या होता है कि वो जो वाइंडिंग का तार है वो लीक हो जाता है बहुत ज़्यादा हीटअप होने की वजह से। तो इस तरह से होता है कि अब हीटअप होने के बचा कैसे सकते हैं, कोई जा कर के बार बार देखेगा थोड़ी कि कंप्रेसर कितना हीट हो रहा है कितना नहीं। अगर बहुत ज़्यादा हीट हो रहा है तो उसे कंट्रोल करना चाहिए, कोई भी टेक्नीशियन कोई भी यूजर जा कर के देख नहीं सकता। इसलिए अगर हीटअप हो रहा है तो अगर हीटअप हो रहा है तो ख़राब हो ही जाएगा। लेकिन उसे आप बचाने के लिए आप कैपेसिटर चेक कर सकते हैं, पता तो चल ही जाएगा पहले ही। कूलिंग नहीं देगा यानी कि कंप्रेसर हीटअप होकर के बंद होगा, कूलिंग नहीं देगा तो आपको चेक करना है कि कंप्रेसर क्यों नहीं चल रहा है। तो इस तरह से पहले ही आप देख सकते हैं, चेक कर सकते हैं कि फॉल्ट क्या है जिसकी वजह से कंप्रेसर हीटअप हो रहा है। यानी कि पहली बार में ही अगर कूलिंग थोड़ा भी डिसबैलेंस हुआ, अगर कूलिंग अच्छे से नहीं दिया तो आपको चेक करवाना है कि एसी में क्या फॉल्ट है, हीटअप हो रहा है या फिर क्या प्रॉब्लम है। जो भी प्रॉब्लम हो उसे फिक्स करिए, नहीं तो बड़ा प्रॉब्लम बड़ा इशू बन सकता है ये। तो मुझे लगता है कि वीडियो आपके लिए काफ़ी यूजफुल रहा होगा और वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। अगर आप हमारी वीडियो को फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को फॉलो कर लें और वीडियो को जितने ग्रुप में शेयर करें उतना ही बेहतर होगा, आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आज के लिए बस इतना ही था, अगले वीडियो में फिर जल्दी ही मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ।